तो बहुत सारे लोग समझते हैं कि कीवर्ड रिसर्च या SEO या डिशनल मार्केटिंग सिर्फ उन बिजनसेस के लिए है जो ऑनलाइन बिख सकते हैं बहुत सारे लोग जो फिजिकल बिजनसेस रखते हैं उनको लगता है कि SEO या मार्केटिंग उनके लिए नहीं है वो इसको इग्नोर करते हैं और वो अल्टिमेटली इसमें फ्लॉप हो जाते हैं तो इन में से एक के स्टड़ी मैंने ली है डेंटिस्ट की अगर एक डेंटिस्ट को आप इमेजिन करें तो डेंटिस्ट के पास जाना पड़ता अपना इलाज करवाने के लिए लेकिन क्या डेंटिस्ट के लिए डेंटिस्ट के लिए डेंटिस्ट के लिए डेंटिस्ट अप्शन हो सकती है क्या वो अपना बिजनस ग्रो कर सकता है डेंटिस्ट की वज़ा से क्या SEO में लोग उसको identify कर सकते हैं कि अच्छा डाक्टर कौन सा है क्या search उसकी brand building में उसकी recognition में उसको help कर सकती है या acquisition में उसको help कर सकती है Ultimately यह वो सारे सवाल हैं जिसका जवाब हम अभी हम find out करेंगे In short मैं आपको यह बताता चलूँ कि business चाहे कोई भी हो आपको digital पे सब सर्च कर रहे हैं और इनमें वो businesses भी हैं जो digital पे चलते हैं और वो businesses भी हैं जो digital पे कभी जोने ने शायद सोचा भी नहीं था तो doctors एक ऐसी category है जो के समझते हैं कि उनके पास customer चल कर आता है और इस तरह से बहुत सरे businesses और भी हैं जिनको यह लगता है कि customer भाइपस चल कर आता है और उसको digital marketing की क्या जरूरत है या हमें website की क्या जरूरत है या SEO में हम क्यों invest करें जब कि हमारा customer हमें खुद call करता है अभी हम identify करेंगे कि क्या dentist या इस जैसे और businesses उनको Google से कोई help मिल सकती है या उनको digital marketing या SEO से कोई help मिल सकती है और अगर मिल सकती है तो वो कैसे आए देखते हैं मैं दुबारा से Google Ads पे login करूँगा उसमें keyword planner टूल पे जाऊँगा और सबसे पहले मैं search करूँगा dentist अगर मेरा dentist का business है तो मैं expect करूँगा कि लोग dentist लिखकर ही मुझे search करेंगे तो हम भी देखेंगे कि सबसे ज़्यदा dentist में क्या search होता है जैसे मुझे result आया तो आप देख सकते हैं कि उसमें काफी ज़्यदा searches हैं इसको मैं आगर sort कर लूँ highest to lowest तो teeth whitening सबसे ज़्यदा सर्च हो रही है पाकिस्तान में इस वक्त dentist के लिए तो 1000 से 10,000 लोग यह वो लोग हैं जो teeth whitening चाहते हैं उसके बाद crown, tutek, braces, dentist games, veneers, teeth basis यह सारे keywords हैं जो सर्च हो रहे हैं तो इसमें से dentist games शायद ऐसा keyword है जो के maybe dentist related ना हो maybe यह mobile apps या mobile games के related हैं so हम इसको क्या करेंगे हम इसको further explore करने के लिए download कर लेंगे और मैं मजीद चाहूँगा कि हम मजीद keyword search करें so for example मुझे यहाँ पर dental clinic एक word नज़र आया जो के एक अच्छा keyword है dentist के लिए हो सकता है लोग dentist लिखके dentist को ना सर्च करें वो dental clinic लिखके dentist को सर्च करें so हम इसको keyword को expand करेंगे keyword इस search को expand करने के लिए मैं dental clinic सर्च करूँगा और देखूँगा कि इसके गेन सामय क्या result आता है जैसे ही मैंने dental clinic लिखा top पे मुझे अभी भी dentist मिल रहा है तो इसको भी हम download कर लेंगे ताके हमें पता हो कि कितने लोग इस search कर रहे है finally जैसे कि हमने देखा कि teeth whitening एक important topic है तो अगर मैं teeth whitening as a keyword ही search करूँ और देखने हूँ कि teeth whitening करवाने वारे लोग teeth whitening को search करने के लिए और क्या-क्या लिखते हैं तो मैं इसको search करके देख सकता हूँ कि इसके against Google क्या-क्या हमें शोग करता है तो Google के नजदीग अगर आप teeth whitening सर्च कर रहे हैं तो वो audience, probably wisdom teeth, veneers, tooth pain, crown या बाकी चीज़ें भी सर्च करेंगे तो teeth whitening में teeth whitening tips भी लोग सर्च कर रहे हैं और उसके बाद natural teeth whitening जैसे टोटके भी सर्च कर रहे हैं तो अगर आप एक doctor की website हैं तो आपको कोई हर्च नहीं है कि आप tips जो लोग धूनना चाहरे हैं वो आपकी website से ही वो ले लें क्योंकि अगर वो आपसे ठीक करवाने आएंगे दान्त तो अगर ये भी possibility है कि वो पहले आप पर trust build करने के लिए आपकी आपके ब्लॉग को पढ़ें आपके आर्टिकल्स को पढ़ें और उसमें देखेंगे कि आपको कितना पता है अपने field के बारे में और आप कितना बेतर जानते हैं जब आपकी tips पढ़ेंगे तो may be possibility है कि वो आपसे आपके इलाज भी करवाएंगे तो इसको भी मैं download कर लूँगा मैं अपनी Google Drive में जाकर एक नए client का folder create करूँगा जिसमें मैं इसका नाम xyz dentist रख रहा हूँ इसके under मैं keyword research का folder create करूँगा और इसके under मैं different folder create करूँगा उनके keyword से related so dentist और dental clinic अलमोस्ट एक ही चीज को सरच करने के लिए दो different terms हैं तो मैं उनको possibility है कि एक ही जगा पे लिख लूँगा dentist का मैंने एक folder create कर दिया और इसके बाद मैं teeth whitening जो के एक service है उसका folder बनाऊंगा और मैं इन folders में वो file लें upload कर दूँगा जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने file लें upload कर दी हैं और मैं अब इसको एक file का open करूँगा और उसमें अपने keyword shortlist कर लूँगा यह देखने के लिए कि मेरे कौन से keyword related हैं और कौन से नहीं तो आपने देखा होगा कि मैंने file के नाम change नहीं किये जो के बाद में मसला कर सकती है कि मुझे शायद जाद ना रहे कि यह file किस keyword के गेंच थी तो मैं इसको अभी change कर सकता हूँ ताके हमें यह बाद में याद रहे कि यह हमने किस के गेंच सर्च की थी तो same होई practice करेंगे जैसे कि हम पहले करते आ रहे है इसको हम organize करने के लिए filters लगाएंगे filter लगाने से पहले हम एक column और create कर लेते हैं और इसको number assign कर लेते हैं numbering करने से फाइदा जी होता है कि आप sorting दुबारा कर सकते हैं जैसे कि यह default sorting में थी इसको मैं filter लगाने के बाद minimum searches को मैं highest to lowest sort करूँगा ताके सबसे ओपर वो keywords आजें जो सबसे दाद सर्च हो रहे हैं dental clinic मुझे एक अच्छा keyword लग रहा है क्योंकि possibility है कि जो dentist के बाद जाना चाहा है वो dental clinic search करेगा dentist भी अच्छा keyword हो सकता है लेकिं यह बहुत broad बहुत एक short tail keyword है और इसमें काफी variations आ सकती है तो इसको हम priority पर नहीं रखेंगे लेकिं in future में भी sometimes हम चाहेंगे इसको भी हम optimize करें किसी page के उपर तो जैसे कि आप देखें हैं dental surgery या to extraction यह बड़ी specific keywords हैं और बड़ी specific services हैं जिसके गेंश एक नया page बनाया जा सकता है अगर already exist नहीं करता और आप उनके उपर जब कोई to extraction सर्च करें तो अगर आप यह services offer करते हैं या आपका client जो के एक doctor होगा वो इस services offer करता है तो वो इस पे traffic लेकर इस पे conversion ले सकता है कुछ लोग dental clinic near me search करते हैं यह near me एक बड़ा interesting topic है इसको मैं अभी आपको elaborate करता हूँ क्योंकि यह google का एक artificial intelligence जो है उसको trigger करता है तो नीचे अगर आप drill down करते जाएं तो आपको काफी ऐसे keywords मिलेंगे जिन पर हम नए pages बना सकेंगे जिन पर आप keywords आप देख लेंगे कि कौन से keywords किस pages पर जाने चाहिए और ultimately हम यह same वो ही exercise repeat करेंगे जो हमने बाकी brand के साथ की थी क्योंकि कोई भी business अगर आप लेके चल रहे हैं तो उनके लिए सब का एक procedure keyword research का उसको shortlisting का सब एक ही है आपने सारे keywords उनके business goal से link करने हैं ताके उनको sales generate हों और जब उनको sales generate होंगी तो उनको business में लेगा उनको business में लेगा तो आप ज़्यदा पैसे कमाएंगे ultimately आपकी jobs रहेंगी और अगर यह आपका अपना business है तो of course आप खुद भी इसको grow कर सकते हैं अपने businesses को जैसे कि आपने देखा इस example में हमने dentist के लिए keywords shortlist किये इसको आप मजीद elaborate कर सकते हैं मजीद services के लेते हुए आप मजीद expand कर सकते हैं मेरा मकसद यह था कि मैं आपको idea दे दूँ कि start कैसे होता है और यह कैसे किया जा सकता है of course इसमें कोई limit नहीं है और यह never ending process होता है क्योंकि जब तक website होती है तब तक आप इसको करते चले जाते हैं इसमें एक important बात जो हमने देखी वो थी dentist near me तो near me का keyword एक बड़ा important keyword है जो के बड़ी थेजी से Google में popular हो रहा है तो जैसे कि हमने शुरू में डिसकस किया था कि Google हमें हर जगा से track करता है जब लोग लिखते हैं near me तो असल में Google को जो लोग यह पूछते हैं कि मैं जहां घड़ा हूँ या मेरे आसपस दिखा सकता है तो इसके लिए Google का पूरे एक engine trigger होता है और वो आपकी location track करता है location track करने के लिए वो आपके mobile phone से GPS से track कर सकता है अगर आप system पे हैं तो आपके IP address से track करेगा और आपको वो ही results दिखाएगा जो आपके आसपस होंगे तो imagine करें किया कि Google यही चाहता है कि आपको right time पे right results दे तो जब मैं यह लिखूंगा dentist near me और मैं लाहूर में हूँ तो लाहूर के ही dentist में नजर आएंगे और possibility है कि वो लाहूर के अंदर भी अगर मैं locality में हूँ for example मैं गुलबर्ग में हूँ तो सिर्फ गुलबर्ग के ही मुझे dentist दिखाएगा तो itself एक यह keyword बन गया लेकिन near me सिर्फ keyword नहीं है यह basically एक algorithm है Google का जिसके तहट वो यह launch करता है कि वो आपको पहलेट ट्रैक करेगा कि आप कहा हैं उसके बाद वो business को track करेगा कि इस के आसपस businesses कौन से हैं और यहाँ पर Google Maps से वो data link करेगा और Google Maps के results भी दिखाएगा और Google के results भी दिखाएगा so ultimately आपको वो results मिल जाएंगे जो आप धून रहे हैं so यह चीज़े businesses के लिए बड़ी important हैं understand करना कि लोग क्या link कर सरच करते हैं और किस तरह से queries बदलती हैं different services को धूनने के लिए तो जो brand या जो business इन keywords को capture कर लेगा अच्छी तरह से demand को capture करेगा तो वो जादा पैसे बना सकेगा